पानी की बूंद कैसे ब्यूटीफुल spherical शेप लेता है। पानी की बूंद का ये शेप आप सबने ज़रूर देखा होगा, जैसे नल से निकलता हुआ लास्ट फ्यू ड्रॉप या फिर सर्दी की रात के बाद पत्तों पे। इसका कारण है Surface Tension या पृष्ठ तनाव। Surface Tension हर लिक्विड में कम ज़्यादा होता है, पर पानी में इसका इफेक्ट हम चारों तरफ देख सकते हैं और इसीलिए आज हम इस फिनोमिना को समझने की कोशिश करेंगे कुछ कूल experiements के साथ। Surface Tension क्या है? सोचिए एक कंटेनर में पानी है। अब उस पानी के अंदर एक वाटर मॉलिक्यूल को कंसीडर करते हैं। इस वाटर मॉलिक्यूल के चारों तरफ और भी वाटर मॉलिक्यूल्स इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। इस सेंटर वाले मॉलिक्यूल को बाकी नेबरिंग मॉलिक्यूल्स इवनली अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो इस वाटर मॉलिक्यूल पे नेट फोर्स कितना हुआ? जीरो। अभी सरफेस पे एक वाटर मॉलिक्यूल को कंसीडर करते हैं। इस वाटर मॉलिक्यूल के लेफ्ट, राइट और नीचे वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, पर इसके ऊपर कोई वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं है। तो इस वाटर मॉलिक्यूल को नीचे और साइड से अट्रैक्ट कर रहे हैं, पर ऊपर से कोई खींच नहीं रहा है। तो इस वाटर मॉलिक्यूल के नेट फोर्स किस तरफ होगा? नीचे की तरफ। तो इसीलिए ये पूरा का पूरा जो सरफेस है वो नीचे की तरफ चला आएगा। इस फिनोमेना को ही Surface Tension कहते हैं। अभी सरफेस वाटर मॉलिक्यूल पे नेट फोर्स नॉन जीरो होने के कारण ये एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करता है। अभी स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन ऐसा ही कोशिश करता है कि उसका जो सरफेस एरिया है वो मिनिमम हो। सोचिए हमारे पास बहुत सारे 3D objects हैं, जैसे स्फीयर, कोन, सिलेंडर, सब सेम वॉल्यूम के। अभी मैथमेटिकली ये हम दिखा सकते हैं कि ये सारे 3D objects में स्फीयर ही है जिसका सरफेस एरिया सबसे कम है। इसीलिए Surface Tension की वजह से पानी की बूंदें स्फेरिकल होता है। अरे चतुर, ये क्या है? हाँ, अगर ये स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करता है तो क्या ये वजन सह सकता है? इसका आंसर हम एक एक्सपेरिमेंट करके जानने की कोशिश करेंगे। अब हम ये कोशिश करेंगे इस मेटल क्लिप को बहुत ही केयरफुली इस पानी के ऊपर रखने की।
हाँ, क्या ये सरप्राइजिंग नहीं है? इस मेटल क्लिप का डेंसिटी पानी से ज़्यादा होने के बावजूद ये पानी के ऊपर रेस्ट कर सकता है। ये संभव हुआ पानी का सरफेस एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करता है, इसीलिए अगर थोड़ा भी ये क्लिप पानी के अंदर चला गया तो ये डूब जाएगा। इसी कारण बहुत सारे इंसेक्ट्स पानी के ऊपर चल सकता है और शायद कुछ फिल्म स्टार्स भी। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ होता है, अगर हम इस पानी के ऊपर एक ड्रॉप लिक्विड सोप डालते हैं तो चतुर, मज़ा आ रहा है। अभी हम एक और एक्सपेरिमेंट करेंगे जिसे दिखा के तुम और भी पॉपुलर हो जाओगे। पहले हमने इस जार के ढक्कन पे एक बड़ा सा छेद कर दिया। उसके बाद एक झरनी को लेके हमने एक टुकड़ा कट कर लिया। फिर उस टुकड़े को हमने इस लिड के सहारे इस जार के ऊपर अच्छे से फिक्स कर दिया। इसके बाद हम इसके ऊपर पानी डालेंगे। ये पॉसिबल हुआ Surface Tension की वजह से। और ऐसे आपने देखा कि एक नीडल भी उस Surface Tension को ब्रेक नहीं कर पाया। आज जो भी हमने experiements देखा उसे हम Surface Tension को और अच्छी तरह से समझ पाए। पर यह क्वेश्चन ज़रूर आएगा कि इसे समझने से क्या ये कोई काम आ सकता है? ज़रूर। कार के विंडशील्ड पे एक कोटिंग दिया जाता है जिसे बारिश के टाइम पानी उस पर चिपकता नहीं, ताकि हम और अच्छे से देख पाए। तो ये एप्लीकेशन Surface Tension को और अच्छे तरह से समझने से ही पॉसिबल हुआ है। Thank you for watching. इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्या आपको पता है कि टिल्ट करने से पानी क्यों गिर रहा है? हमें बताइए कमेंट सेक्शन में।